नौन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स चानल्स झार्टेन्मेल कर दो है उम तॉड़ को हां तो। झाल झाल कर दो अधार। कि अ हूड़ाई और दो दोो दो फंडर हैं कि अ शोड़ा है कि अ भाई आ या रहा है प्रड़ा है और रा रहा है कर दो ईजिस कर दो कर ऊधान च़साल कि डुच mélange करोशशर के जाज़ है कर दो रीघर आना शरह 요대 है कर दो जलत दोत गो दो दिसट आना लग सको षो कर दिए, नहींाते थजिए, कि पलओी वयाले गॉलते, बुम्या मवी मुझे ए भगान आग लगा इसको मकरण की खांदान को नगाड़े की चोट पर भी नींड नहीं खुलती डुनिया के सारे काम करकाद शुडू हो गए और ये मन्हुस लोग विस्तत पर मस्ती ले रहे हैं अरे तुमारे फुर्खे उतरेंगे काम करने के लिए उठते हुए अँचाओ जाड़ू चलो उठो उठ, उठ, उठ जल्दी-जल्दी काम करो जल्दी काम करो चिला रही हो उठ, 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 जगे नहाँ उठ सरब काम चोट ठीक जल्दी, जी मुझे सिंद्री ले उठ, समोर्वा कुमारी थी दख, उसे इंग्लेंड की रानी थी, जो जह खागे मर गई, छुप्रा हो तो मैं लहीं आलू सिंडियला एक परीट थी, मुझे संडियला की काले सुनाओना पूरी कहान इसे नहीं हाती जीती जीती मुझे संडियला की काले सुनाओ क्योंकि कहाने क्यों वाक्त है? अभी कहाने बैठ जाओंगी, तो काम काम करेगा पहले कहानी, बाद में काम और उसके पीता जी नी, दुस्तरी शादी खर ले और उसके दुस्तरी सौती नी माती उसके जीने की खरब हो गए बिचारे की और ये कहाने करीं दुस्तरी तो भान, वाद जा याज नी, तो कहान काई गए और ये सौंठी पूंच गए और गर में शांभी कैसे है? By the night जा कर देखो तो सही की टोल वारी मुझीकों काहां चलीगे तो कहीं काम में लगी होगी तो कहीं काम में लगी होगी, तुम्हारी भांजी को मैं खुब अच्छी तरह जानती हूँ, मेरे बच्चे पढ़ है ये चूने में जाए, तुम्हें कोने बचे कहानी सुना रही होगी, तुम्हें से उपर से परी आई, परी ने देखा सिंडिला विजार इतनी अच्छी में लगाते ही मंगे तर चल बसा, यहां लो तु राजय के महर में जा रही है, तुम्हें तुम्हें का कर रही है चलो यहां से, किताबें उठाए चुड़े रंगाल दो, चलो, पेसरन कहीं कि, निरलंड, तु तो मेरी जान साते रहेजी, तुम्हें सामें का, बूल, बूल शान्ति रेवी, शान्ति, चुप जप्षाण घ्रगाण जहां जाना है, शब्सकण मद बिघाड़ू, क्या नही नोटंकी जमाना है, नही नोटंकी नहीं, तुम्हें रिष्टा तैकरने जाना है, तो पहले कियो नहीं बताया, जाना है तो जल्दी जाओ, और तैकर नहीं करना हम लोग लड़की वाले हैं हमको तब की चलना चाहिजे अगर बड़ी आस लेखर तुम्हार चन्नों में आई हूं बगवन तुम अगर साहरा नहीं दोगे तुम्हेरा चीना कचिन हो जाएगा सबकी तुखरते हो उस दुख्यारी को क्यों भूल गए आज अगर मामा नीराश लोटे तुम्हें समझूगी तुम्हारी दय की सारी कथाएं जूटी है कथाएं कभी जूटी नहीं होती अगर वह कभी छुपकर कभी इंसान की रूप में आकर लोगों का भाला करते हैं आप भला मुझे नहां पैचानिये इंसान में छुपए बगवान को पैचानिये वो बहुत द्यालू होते हैं बहुत प्यार करते हैं पहले ये बताओ समधिने जबाद क्या दिया चंचल समधन के तीरों की मुषपर भारी भरमार हुई प्रिश्टे को मेरी संधन तयार हुई बोर्शिया वरशी रामचंडर की जय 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 तो क्या अलव मानुग है? मेरी तोथी इसलिए तुम्हे अलाफ रहा हुई ए भगवाल तुस इतना दयालू है इस मूरख को भी समधदार बना दिया अरे तुमने तो मंगला करिस्ताताय करके सारा घर समाल लिया उसे बताऊं की तो बड़ी खुछ हो जाएजी बैचारी बड़ी उदास रहा करके जी मां बताती हो ते मंगला! अरी वो मंगला! मंगला? अरी वो मंगला! कुने कु सुना तेरे मामा तेरे लिए ठीक बहुत ही खुबसूरा पणालीका बरताय करके आया है पगली, लोगों के भड़काने में आकर, मैं तुझे बड़ी अभादन समझती थी, लेकिन तु तु बड़ी भागा आमने के लिए रहे हैं, तेरे शादी से, मेरे घर में खुशियों का ताता लग जाएगा, संजी बेती, अरे, तु रो रही है, अबिल के लिए, उने गरीबी ने मुझे बहुत सताया, ममता ने मुझे बहुत मारा, इसलिए मैं सीखती थी तेरे पर, तुझे ही डाटती थी, क्योंकि तु स्थीधी थी बेटी, अब तु चली जाएगी, तो मैं किसे सताऊंगी, किसे डाटतींगी, मेरे कहे का बुरा नहीं मनना बेटी, मुझे माफ कर देरे, आपका देरा नहीं आपके आशेवासे सब कुछ थेश करें दीदी, तुम तो बिल्कुर राजकुमाई जैसे लग रहे हो, जीजाजी भी तो राजकुमाई जैसे होंगे दीदी, शाडी के बद तुम हमें छोड़के चली जाओगी मेरा सब कुछ छोड़ रहे है, घर, आंगन, तुम सब किसको भुल पाओगे मामी घरी खरी आद करेगे, मामा आते जाते बुकारेंगे तुम सब के जगरों का कौन पैस्ता करेगा अर यहां आया करोगी ना दीदी बिलाओगी तो शजरूर आँगी बिलाओगी ना, जरूर बिलाओगी दीदी पसलो बरात आगे हाओग करेगा अरो करो करो करेगा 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 अर पडर ऑगाओः। जया हुआ जया हुआ जया हुआ गखा… जया हुआ ज़ गता मुआ खाय依! कि इतनी उम्मिदों से मैंने इस्टाजी की तयार जाकी थी सोचेता है इसके बाद अपनी बच्ची और भी हाथ फिले करते हैं लेकिन मेने सारी उम्मिदों पर पानी फिर कया फिर वही अंदेर कांदेरा और सब इस जाएंग कराये सब उल जाना है किसी के गरण मेरी बच्चियों की जिंजी की बर्बाद हो रही है पता नहीं पहुं सब्सक्राइब करें जाइन पड़ा हुई है कि जाजा पाऊ रखती है वही वही आग लग जाती है ये बगवाद अब बस भी करो अरे कहां तक बर्दास करो जिस दिन से घर में इस मनूज के कदम पड़े है मेरा जीना मुश्गिल हो गया है इसके रहते मेरे घर में आजसी कुछी नहीं आज सकती है चंडाली नमर्ती है नहां में जीने देती है जाने इसके नफ़ी में और किस-किस के मौत लिक्की हुई है एजीन पंथो तुमने दुरापधी की लाज बचाई थी आज मेरी लाज बचा लो नहीं तो मैं दूब मरूगी तो दूब मरो मैं भी तुमरे साद दूब मरूगी यह स्रिप नाम की भगवान है जो चैनम देते हैं पर दिनने की नहीं देते यह हमारे लिए कुछ ने कर सकते कुछ ने कर सकते जब आप मुर्तियों से शिगाट कर रहे थी मैं सब सुन रहा था ताज्यूभ है इस हसने खेलने की उमर में किलनी मायूसी परेशानिया उमर देखकर नहीं आती लेकिन इस तरह दुख़ा रोने से परेशानिया जाती भी तो नहीं तो और क्या किया जए सूखे जहरने की नीचे हाथ पहलाने से प्यास नहीं बुझती यह मुर्तियों आपके लिए कुछ नहीं कर पाएंगी यह भगवान का मंदिर है इंसान अपना तू भगवान से नाखे तो और किस से कहे बात यह है कि हम अपनी ना समझी की कारण भगवान को पहाडों में गुफाओं में तीर्थों में ढूंते हैं या इन मंदिरों में इन मूर्कियों को पुकारते हैं लेकिन भगवान तो सब जगा होता है, और सच्चा मंदिर तो मन के अंदर होता है, जहां वो बस्ते हैं, देखिए, अपने मन में देखिए, शायद वो भगवान आपको मुझ में मिल जाए. अगली गली में मेरा घर है, अच्छा है, एक बार देख लूगा तो मिलने में दिक्कत नहीं होगी, नहीं, गली के लोग आपको मेरे साथ देख लेंगे, तो मेरे मुसिबते और बढ़ जाएंगे, आपको ऐसा लगता है कि मैं आप समझते क्यों नहीं, आपसे मेरे जान आप किसी को ढूम रही थी, मैं जपा हूँ, आप मुझे को तलाश कर रही थी कल शाम को 5 मेजे, कमची गादिश में, आवगी ना ? मानते हैं, वादय के ब्लक्ली पक्की हो तुम। मैं तो समझाता, तुम आवगी नहीं सबसे बड़ा सारा प्रें होता है तुम्हारी बात उसी लघता है? तुम तिवाने हो गया हो तिवाना नहीं प्रीमी करवाने करवानों से जरी लगता है प्रीमी जगी होते है कीवाने कीवानों से हाँ डरी लगता है करवानों से जरी लाया कर वानों दो प्रीमी कर दो दोलने कर दोलने कर दोलने कर दोलने कर दजनना अजनना झार ब अन्हार कि आगके टूरे लोगाना थाटार कि थाटते हैं इह मान जावना, बेजन है मेरा दिल बड़ा हम दो लोग हमें इस दूझे को जान तले, जान तो ले पहे, जान तो ले हर पहले है जो मीत पुराने, हर पहले होते है वो अन जाने पंजानों से डर्लत चाहे, प्रीमी सभी हाप्ती है की जार, प्रीमी वानों से हाप्त डर्लत चाहे हर प्रीमी वानों से जान तो ले जान तो ले घाना जोगना बना एम उस है, तो मैं तुझा जोगना, जोगना, जीज दिर आना घंघा करें। जिन्दकी लेगी तदी खंग आपाईया क्या होगा चालों को ये मल दूर ना हो ये जग साकत दूर ना हो अर्मिया चाहे गौने न माने अर्मधी में है तो दिल मस्दाने मस्दानों से डर लगता है प्रीमी सारी हाते है दिवान जीवान उसे हाँ डर लगता है नहीं अनुप अभी नहीं ना ना कहा मगला तन को तरसाओगी तुम बन भी दर्चेगा मेरी बन जाओ अभी इसी वक्त अधिरा अनुप ऐसे नहीं मैं तुम्हारी हूँ तुम्हारी बनूंगी जिस दिन तुम बराद लेकर आओगे तुम्हारी हूँ जादी मैं भीता सुनू मेरी सकुंत्रा को कौन दुस्यंत मिल गया है इत्वार की शाम को वो अपने पिताजी के साथ आप लोग से मिलने आएंगे देखे इसके लग्चन हमने कितना सारपटका शादी ताई नहीं कर पाए अच्छा है शादी करती है खर्चा बज जाएगा और बला भी तेलेगी तनहाई भी है तुम भी हो कहो तो लोगों की भीड लगा दू भुला दूनों को सच भुपा तुम भी हो तुनिया की भीड में अकेला रह जाता हूँ जब तुम मेरी करीब हैती हूँ तो ऐसा लगता है सारी दुनिया मेरे साथ है तुम भी है तुम भी है तुम भी है तेरे प्रेमिक इंचिजार में सब तक क्यूला जलता रहेगा विचारा कहीं फस गया होगा कहीं नहीं फस गया है मैं सब जानती हूँ जाके अंदर पड़ा मूँ काला कर नखरा करती है बेशरम कहीं अभागन है विचारी कहो तो इसकी कुली किसी जोतिशी को दिखाए कुछ तर्कीब निकल आएगी बार्वे स्थान में मंगल पड़ा है इसी ग्रह के प्रभाव से वर्की खानी होती है जब भी विवास तय होगा कोई ने कोई बाधा आवश्याएगी और अगर आपने इसका विवास कर भी दिया तो कन्या विद्वा हो जाएगी मंगला का विवास अगर किसी अपाहिश से कर दिया जाए तो वाद बन सकती है अपाहिश? यहने लूला, लंगड़ा या अंधा नहीं महाराज नहीं मैं मंगला का जिवन बरबाद करना नहीं चाहता तो डुगगी पिटवाव और धूरो इतने अच्छे भय लड़के इस द्रह इनके लिए मगना चाहते हैं बगर भागवान जाए जोता राम जी कन्या का सुहाग सबसे बड़ी चीज है इसी विवास से मंगला सुहाग इन रहेगी तो महाराज जी आपकी निगाह में कोई ऐसा लड़ता हो तो बताईए न वड़ोस के शहर में कंद गायक है अपनी गाय इंशाला चलाते हैं अच्छा खासा मान सनमान पलकन से मगजार ओ मगजार मगजार खर आये सती सी पर सन मनवार। अले सनी दे बंगार। साथा पनी पानी सगागा शाथा। गामा बानी सन मनवार। सरकन से मग जार। खर ले कानी के बंगार। कहो पजितु किसका नहाए। कहो पजितु किसका नहाए। को अनलात अभिलाता आए। सदा रंग रंग फीत का भर कर। मैं तो साथ स्वरन के मंदर मार। पलकन से मग जार। खर आए अपीची पर अनमनवार। खर आए अपीची पर अनमनवार। पलकन से मग जार। पलकन से मग जार। पलपन ते, पलपन ते, पलपन ते, मतुझा नमसिमा तुझे कौन? जीप, मैं तारा तारा? मैंने पैचाना नहीं मासुझी, इन्हें तो सारा शहर पैचानता है इनकी माता जी मुन्नी भाई के एक एक तुक्ड़े पर जुनके हजार हजार तुक्ड़े हो जाये करते थे और आजकल तो इनके गृतकार पर भरे के भरे शहर उज़र जाते हैं पारा भाई, मैंने कोई जूटा? जी नहीं अच्छा मस्ट जी, मैं चलती हूँ बिना कुछ कहे आप लौट रही हैं कोई काम था आपको सीखने आये थी लेकिन मुझसे पहले मेरी शौरत यहां पहुंचके लगता है मेरा यहान आप लोगों को अच्छा नहीं लगा हर संगीत प्रेमी के लिए मेरे दरवाजे खुले है पास्ट जी, इन्हें दाखला देने के बाद आप तो बड़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा मेरा मतलब यह है कि इन्हें दाखला देने के बाद आप बाद शहर की हर खोटे वाली आपकी शागिर्द बन जाएगी तो क्या हुआ नाच कोई पुरी चीज नहीं गानी की तरह नाच भी संगीत के एक अंग है अरजी मैं आपको संगीत सिखाऊंगा अब कल से आना शुरू कर दिश जी अच्छा नमस्ते नमस्ते देखिये आनंजी आज हम सब एक बात का फैसला करने आये हैं और वो यह है कि अगर एक नाचने वाली आपकी क्लास में बैठती है तो हमारे बस्ति आपकी क्लास में नहीं बैठेंगे लेकिन उजा साहब नाच कोई बुरी चीज तो नहीं है मगर यह बादारू औरत है इसके नाच गंबे होते है भाई साहब दुनिया के हर चीज में हमें अपने ही खैलों की छलग मिलती है मुझे तो हर आउरत पवित्र और हर कला भली लगती है लेकिन आप समगे मेरे यहां किसी का अपमान नहीं होगा अनन जी ऐसी ओरतें अगर आपके यहां आने लगेंगी तो आपका और आपके स्कूल का नाम मिट्टी में मिल जाएगा हर नेक काम के पीछे बदनामी चलती है मुझे इसकी फिकर नहीं है अगर आपके यही दिद है तो सिर्फ यही औरत आपकी स्कूल में रह जाएगी शायद यही बहतर होगा जो लोग संगीत की पवित्रता को समझने के बदले समाज की गंदगी में भटकते हैं वो लोग संगीत से दूरी रहे तो अच्छा है जो दुनिया को भूलकर संगीत सीखने के लिए आता है उस्ताद की नजर में वही सच्चा शाधित है और मुझे ऐसा शाधित में रहा है अगर आपकी यही दिद है तो हम अपने बच्चों को लिए जाते हैं ने ने आप अपने बच्चों को यही रहने देजे Master जी, मैं ही यहां से जली जाती हूँ नहीं तारा जी, आप नहीं जाएंगे मैं, मैं दूर रहकर भी सीख लूँगे आप इन्ही नाराज मत कीजे अपनी गल्ती मानने के वज़ाए कोई नाराज होता है तो होता रहे मैं आपको संगीत सिखाऊंगा आज आपकी शरापत का इम्तिहान हो गया, Anandji अब इस माहौल में हमारे बच्चे कभी नहीं आएंगे मैंने कहाना में जा रही हूँ आपके बच्चे यहीं सीखेंगे Master जी मैंने हमेशे दूसरों को खुशी देने की कोशिश की है यहां आकर किसी का दिल नहीं दुखाना जाते अच्छा Namaste आप लोग भी जाएगे जाएगे जाओ आप लोग जाएगे की सब्सक्था कार मैं यहाओ कर दोमगे कर दो आप कर दो खुब सूरत लोगों का ये बहाना मुझे को खराब सरके कहता है ये जमाना जमाना ये औरत खराब ये औरत खराब ये बोलो अब क्या जवाब है बना कोई जवाब है कितना है खुब सूरत लोगों का ये बहाना मुझे को खराब करते तेहता ये जमाना जमाना ये औरत खराब ये औरत खराब ये औरत खराब ये लोगों मैं मुझे से काने कितने सवाल पूछे, लोगों मुझे से जाने, कितने सवाल पूछे, एक आश कोई मेरे दिल का दियान पूछे, दिल का दियान पूछे, सारे शहर में ऐसा, कोई नहीं दिवाना, मझे को खराब करके कहता है ये जमाना, जमाना ये औरत खराब में, आहां ये औरत खराब में, बोलो अब क्या जवाब है, बलना कोई जवाब है है कौर जिसके लब पर कोई सुआ नहीं है है कौर जिसके लब पर कोई दुआ नहीं है मेरा ही एक शायद कोई खुदा नहीं है कोई खुदा नहीं है होता अगर तुंता मेरा भी वो सताना मुझे को खराब करें कहता है ये जमाना जमाना ये आयत खराब है आहां जी ये आयत खराब है बोलो अब क्या जवाब के वरना कोई जवाब है कौन आप और यहां तो क्या हुआ कारा जी बात तो संगीत की है न और संगीत से हम दोनों को लगाओ है आपको सीखना है और मुझे सिखाना है आप वहाँ आने है सकती है इसलिए मैं यहां चलाया आननद बाबू यह जगे बहुत बदनाम है आप शरीफ हैं बदनाम हो जाएंगे आप? मैं गोपिनाथ हूँ तारा का दोस्त गोपिनाथ जी आप शरीफ नहीं है मैं आपनी शराफती के लिए बदनाम हूँ ऐसी बदनाम ही कौन नहीं चाएगा सिर्फ चाहाने से कुछ नहीं मिलता आननद बाबू इसके लिए धोका कहने के कोशिश करने पड़ती है आननद बाबू आप मेरी तालिम शुरू किजी देखिए मैं चाहता हूँ मंगला को अंधेरे में न रखा जाए मैं उन्हें देख नहीं सकता लेकिन वो तो मुझे देख सकती है आप ठीक कह रहे हैं शादी के लिए मर्दों का रूप और और अरतों का गुन देखा जाता है इनके कहने का मतलब है कि शादी ब्याह में मर्दों का गुन और और अरतों का रूप देखा जाता है मंगला को आपने ये तो बता दिया होगा कि मैं सब कुछ बता दिया बेटा साब कुछ आनंग जी गधों के मांगे सिंफन दीजी मंगला यह शादी करके तुमने मुझ पर बहुत बढ़ा उपकार किया उपकार जान बुझकर किया जाता है जो अनजाने में हो जाए उसे मैं उपकार नहीं मानती अनजाने में? हाँ मुझे आज ही पता लगा है कि आप देख नहीं सकते कि तुम्हारे मुआमा ने कहा था कि तुम्हें सब कुछ बताया गया था मुझे कुछ नहीं बताया क्या यह क्या हो गया पंगला जिस शादी के बुनियाद जूट पे रखी गई हो मैं उसे शादी नहीं मानता किसी के मानने ना मानने से क्या होता है शादी तो शादी है आपके पत्मी बने रहने के इलावा मेरे पास दूसरा रास्ता भी तो नहीं तुम्हारे साथ जो कुछ हुआ है वो शादी नहीं शादी का मजाक है शादी के नाम पर एक कलंख है मैं ये शादी तुम पर लादना नहीं चाहता तुम मेरा घर छोड़ने के लिए आजाद हो औरत के तक्दिर ने पिंजरे ये पिंजरे लिख़े होते हैं उसे आप क्या अजाद करेंगे वक्त पदलता है, तो पिंजरे की शक्र बदल जाती है बचपन में माबाप का पिंजरा, फिर पदी का पिंजरा नहीं यह घर कभी पिंजा नहीं बन सकता तुम यहां हर तरह आजाद हो अगर तुम अपनी मर्जी से यहां रहना चाहोगी तुम उझे बहुत खुशी होगी वरना तुम जब चाहो इस घर को छोड़ते जा सकती हो आप इस वक्त आप इसी पर कर लोट चाहिए आज आपकी सुहाग राज है आपका इसी रात इस घर में आना मुनासिब नहीं पारा मेरी सुहाग राज शुरू होने से पर खतम हो गई है यह शादी मंगला को दोका दे कर की गई है जिस रिष्टी की बुनियाद परेब पे हो उसे मैं सच कहां तक मनूँगा अगर मैंगा यह आना तुमको बुरा लगा तुम्हें चला जाता हूँ ने, ने, आईए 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 यह आईए तारा मुझे थूड़ी शराब मेलेगे लेकिन आप तो कभी नहीं पीति थी आज पीना चाहता हूँ आनन बाबू शराब की तासिर समझे बिना इसे दोस्ती मत कीजिए ये दिल के अफसाने बुलाती नहीं वो पारती है इसे तो खुशी के मौके पर पीना चाहिए लेकिन आप तो हमेशा पीते हैं हाहा हा हमारे बात छोड़ी आनन बाबू हम तो दूब कर पारोना चाहते हैं बस भी करोगो पिनात आनन बाबू आप पीना चाहते हैं न मैं आपको पिलाओंगी कैसी हो मंगला बेटी मैं किसी की बेटी उची नहीं हूँ तुने भी मुझे नहीं पहचाना क्यों आप मुझे भी अंधर समझते हैं अंधी थी जब मैं आपके घर में रहती थी तब आपको नहीं पहचानती थी लेकिन आप मेरी आखे खुल गई है और मैं आपको अच्छी तरह पहचानती हूँ अपने मामा से नाराज है कोई नहीं है मेरा मामा अगर आप मेरे मामा होते तो कैं मुझे इस तरह धोका देते बेटी तेरी जलम कुंडली यही थी आग लगा दीजी उस कुंडली को मेरे सूप चैन में आग लगाकर आप उस कुंडली के द्वाई दे रहे मैं लाचार था बेटी जोद्शी ने यही सला दे थी आपके जोद्शी मुझे भी मिले थे और कह रहे थे कि इस जनम में मामा मामी की शकल तक नहीं देखना नहीं तो जिम्देगी बरबात हो जाएगी चले जाए यहां से बहे कहा ना चले जाए यहां से मंगला मंगला जी यह देखो मैं तुम्हारे लिए क्या-क्या लाया हूँ यह सब शंगार की चीज़े हैं यह काजल है सुनो इसे ज़रा संभाल के लगाना कहते हैं एक सुंद्री अपनी आखों में काजल लगा रही थी तो तेज निगाहों से उसकी उंगलियां कट गई और यह बिंद्या है आकाश के चंदा की तरह तुम्हारे माथे पर इखलाएगी और यह साड़ी है तुम पर बहुत खिलेगी आपको कैसे मालूम पहले में सुंदर्ता देखता था अब मैसूस करता हूं मंगला मुझे तुम्हारी सुंदर्ता का ऐसास है मुझे तुम्हारी सुंदर्ता क्या हुआ मुझे तुम्हारी तुम्हारी बदन पर शाड़ी क्या मेरे बदन से ये सारी जादा खुपसरत है कवे नहीं तो आप बदन तो एक जुवाला है उस पर साड़ी तो क्या हवा को भी आग लग जाएगी तुम मुझे हमेशा इसी बाते सुनाते रहों कि न हमेशा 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 क्या हुआ एक कितर की शीशी भी लाया था ठोड़ गई कौन? कैमल है कैमल? अपनी जबान में कमल और अंग्रेजी में कैमल वैसे मैं आदमी कमाल का हूँ मैं पहचाना नहीं आपको पहचाना नहीं? अरे आपके दूर के चचा सुखी राम का करीब वला बेटा दुखी राम और कमल अच्छा जी संगीत का शौक है जी भाया अबला से तबला तक जो भी बेसुरा होता है उसे खीच कर सुर में ले आता हूँ लेकिन यहां कोई बेसुरा नहीं है चलेगा भाया मैंने चूला चक्की से लेकर तेल मालिश चंपी तक सब कार्यास किया है आप एक बार मौका दीजिए आपके साज उठाऊँगा आपके नाज भी उठाऊँगा भाया एक दस रुपए देना रिक्षेवाले को देने है बहुत पहुंचे वह लगते है आपकी डया है भाया लेनो दस रुपए यह तस रुपए ए रिक्षवाले, ये लिए अपने 10 रुपे, जाए आसे, चल भाईया, मैं अपना सामान कहां रखो ये, कहां चली आ रही है, चल-चल सामान उठा बहुत अशलूटली तुम लोगोंने, अब नहीं चलेगा, चल, सामान उठा कौना आ है, में हूँ मंगला, कमली, ये तुम्हारी भावी है चल-चल, सामान भावी, भावी तुम मा बराबर होती है मा, मुझे माफ कर दो, अपने आचल में चुपा लो कि मेरा ओ, अरे, इन्हें मना किजे ना, ये मेरे पैर पकड़ी है मिला, माफ कर दो, वैसे ही ये हमारे रिष्टेदार है मेरे क्लास का बोटिड़ाना कम्रा है, बहा इनका सामान लखा जो मेरे राजा, भावी, भावी इसी क है करी रह een क्याओ माईस summ Bairov कर दो कहते थैं कि इसका सुदेने मुश्किल है अजी वो शागिर्थ क्या, जो उस्ताद की मुश्किलना हर कल सगे कितना खर्च होगा? मुझे तो आपसे एक पैसा नहीं लेना चाहिए मुझे तो शरम आती है नए ने फिर भी इसकी बनवाई के पैसे तो लेने ही पढ़ेंगे ये लिए अगर आप पैसे देकर खुछ वहाँ चाहते हैं, दे दीजे मासा जी साओर ले लिया है शरम नहीं आती मालिक को अपना जूता दूप पिलाईगी पीजी जा, निकाजी हैसे चोड़ केंगी निकाजी हैसे मंगला क्या बात है तुम राधा को इतना डांट क्यो रही थी? आपको दूप देने से पहले आधा दूप खुद पी गे थी और लोगों की तरह ये भी आपको बेवाकूप बना रही थी नहीं मंगला मुझे बेवकूफ बनाती है मेरी कमजोरी मेरा किला बन अब आपकेले का मैं भी तु हूँ या आज से इस घर कर सारा कम में खुद करूगी तुम अकेली कर सकोगी क्यों नहीं मामा के वहां इससे केई गुना जादा कम करती थी वहां के बात और थी वो तो तुमारा घर था अब मेरा घर ये है पिया बिंजिया नहीं लागे पिया बिंजिया नहीं लागे क्या कोई सोएे क्या कोई जागे पिया बिंजिया नहीं लागे है रभ पिया बिंजिया नहीं लागे जिसने हमरे खबर ना लेनी बाट तके उस निर्माही की दर्स के प्यासे नैन वा भागे पिया बिंजिया नहीं लागे पिया बिंजिया नहीं लागे है रभ पिया बिंजिया नहीं लागे मोसी बिख्रे तूटी माला मोसी बिख्रे तूटी माला मोसी बिख्रे तूटी माला बस एक बात में सब कह डाला क्या कहना है इसके आगे पिया बिंजिया नहीं लागे है रभ पिया बिंजिया नहीं लागे क्या कोई सोए क्या कोई जागे पिया बिंजिया नहीं लागे पिया बिंजिया नहीं लागे आए मोला मंगला आज तुम्हारी पाजब कह रही है तुम्हार को खुश हो अंदर आईये न इस कमरे की मह कह रही है आज वो असंदाया है इस तरह से तक आकर एक रात वसंद रौट क्या था वो रातों की रात हमारे लिए बिरहा की रात बन गे थी मैंने सुचा आज की रात को हम सुखा कर बना दे मंगला अपने मूद पर फैसला छोड़ा था ना मैंने टैक कर लिया है जब तक सास है इनी बाहों में बसे रा करूँगी और उसके बाद इनी कंदों पर चीता तक चाऊंगी मंगला कैसे लगा यह हार बहुत सुन्द है माँ इसे पैना करती थी बरसों पहले उनोंनों मुझे यह हार दिया था और कहा था मेरी बाव को यह पैना माँ मैं कितनी खुश नसीब हार के साथ मुझे माजी का अशिरबात भी मिला है बजपन में बठन लगाने के लिए मैं मा को पूरे मौहले में दोडाता सा अज तुम बठन लगा रही हो और मैं हल भी नहीं सकता आज भी मन भागने को खरता है नहीं अब मैं भागना नहीं चाहता कौन प्यासा गंगा का किनारा छोड़ेगा जब प्यास पुझेगी उसके बात नहीं मंगला कभी नहीं ना ये प्यास पुझेगी ना मैं तुम से दूर जाऊंगा सुजयों को सिर्फ चुबना आता है और आपको क्या आता है चुबन का दर्दमीन आपके घर में इस तरह और कौन खुझ सकता है अच्छा अच्छा नो बहुत इनों बादा है मैं आपसे कोई बात नहीं करूँगा पहले भावी से मिलवाईए अच्छा मंगला माई ने तुम्हें शादी पे नहीं बुलाया इसलिए नाराज हो ना जी हर कोई बात नहीं मंगला को देखती ही तुमारे सारी नाराज की तुरू बजाएगी मंगला ये मेरा दोस्त अनूप है नमस्ते नमस्ते इनके पिता जी नहीं मेरा स्कूल खुलवाया था और ये भी हमेशे मेरा स्कूल की मदद करते रहते है बड़े ऐसान है इनके मुझ पे अब छूड़िये भी क्या बाती लेक बैट गया आप मंगला इनका सामान अंदर रखवाला मेरा सामान तो होटल में है बहुत दिवाँ खराब होगा है तुम्हारा जब मैं यहाँ अकेला था तुम्हारी देखभाल करने माला कोई नहीं था तब तुम यहाँ रेते थे और अब जब मंगला आ गई है तो तुम होटल मेरा होगे? शायदीनी वहाँ सादा आराम हो. कमाल है? होटल होटल है, घर घर है. सवाल ही पैदानी होता. अले कमाल! जी भाईया. इनके साथ होटल जाकर, इनका सामानिया लियाओ. जो आग गया? नहीं आननजी, मेरे ख्याल से. तुम चुप रहाँ, परना मैं आराज हो जाओगा. जाओ कमाल. जी, आईयो. माफ कीजीगा, मैंने आपको पहचाना नहीं. मैं आननजी की बहुत करीबी. तहीं आप उनके मामा के लड़के तो नहीं? नहीं. नहीं? मौसा के? यहं. यह भी नहीं. पूपा के? जी, बात यह है, मैं आननजी का बहुत अच्छा दोस्त हूँ. सिर्फ दोस्त? मैं तो डरी गया था. वैसे, आप कौन है? मुझे नहीं पहचाना. मैं आननजी का पड़ाओ नजदी की रिष्टेदार हूँ. मैं उनके मामा के चाचा के ताय का लड़का हूँ. जी? नहीं समझे, रिष्टा अपना विलंबित में है. बड़ी खुश हुए आप से मिलके. मुझे बहुत खुश हुए, चलें. चलिए. अनुब, मंगला के बारे में एक बात में हमेशा जाना चाहता था. लेकन आज तक किसी से पूछ नहीं सका. तुम से पूछ सकता हूँ. लोग जो मंगला के बारे में कहते हैं, बहुत सुन्दर हैं. क्या कहते हैं? यही कि ये बहुत सुन्दर हैं. अच्छे एक बात बताओ इनकी सुन्दर्ता में सबसे सुन्दर क्या है? आखें सुन्दर्ता को हमेशा सुन्दर्ता ही देखनी चाहिए बाग, पेर, फूल, थियेटर, ड्रामा, सिनिमा ये सब मंगला को देखना चाहिए मैं तो इन्हें दिखा नहीं सकता तुम्ही ये सब दिखा ला इनकी साथ? नहीं, मैं चलूँगी तो सिर्फ आपके साथ ही मेरी बात मान लो मंगला बाहर जाओगी तो तुम्हारा दिल बहल जाएगा ये घर में बैठे बैठे कब तक गुड़ती रहोगी? मैं घर में ही खुश हूँ तो अपनी ये खुशियां बाहर जाकर बिखेरो तुम्हे मेरे घर नहीं चाहिए था मैं जानता हूँ मंगला लेकिन मैं आनजे की बात ताल नहीं सका मैं उनकी बहुत इज़त करता हूँ तुम चाहते तो कोई भी भाहना बना सकते थे तुम्हें देखते ही अर्मान जागुथे और सारे भाहने भूल गया तुम तुसरे वादा भुला करते थे याद है लेकिन तुमने मुझे वादा करते थे मैं जानता हूं मंगला और कुछ महेने बाद, जब उनके साथ लोटा, तो मेरे प्यार का गला घुट चुका था अपना अपता भाग है, अनुप मुझे तो अपने शादी से सब कुछ बल गया है सच्छा प्यार मिला है तुमें, तुमें कुछ तो मेरा ख्याल करना ही होगा अनुप, तुम तो जानते हो, जब मुझे पर किसी का अधिका नहीं था, तभी तुम मुझे तो नहीं पाय थे और अब मैंजिन की पत्नी हो, उनकी पूजा करती हो, पेहाद प्यार करती हो ये प्यार, अपना पन, मैंने बड़े मुश्किल से पाय है, अनुप अगट बड़े मेरा जारा सिभी है ले, पुम मेरा बसा-बसा है घर मतु जारू अगला मंगला मुझी तुमसे एक सरूरी बात कर नहीं है, मेरे साथ आओ क्या बात है? मंगला मुझे विश्वास नहीं आता कि तुम मेरे बगार खुश रह सकती हो इतनी रात के इस बात के लिए तुमने मुझे बुलाए तुमारे तु आख्ले देखता नहीं में कितनी खुश इसलिए तु कहता हूँ कि तुम खुश नहीं हो तुम अपने साथ मुझे भी दुखा दे रही हो मंगला तुनियादारी के लिए अपने जजबातों का गला घौटना ठीक नहीं मैं जानता हूँ तुम आज भी मुझे प्यार करती हो गलत कमी है मैं तुमसे बिल्कुल प्यार नहीं करती हूँ तुम मुझे प्यार करती हो अनुप अगर अपने अपको नहीं समा सकते तो यहां से चले जाओ चले जाओ आओ मेरे साथ देखो अपने आपको देखो मेरी आँखों से देखो और उन आखों को भूल जाओ जिन्हें इस वूरुप की कशिश का अहसास भी नहीं अपने अर्मानों से इतनी दुश्मनी अच्छी नहीं आओ मंगला, मेरे पास आओ मैं तुम इंदिने की वो सारी खुश्यां दे दूगा चो, अनुप मंगला, तुम मेरी हो नहीं तुम सब आपके नहीं हो सकती मैं चिलाओंगी अनुप तुमने मुझे मजबूर किया है सुबा होते हैं मुझे उने सब कुछ बताना पड़ेगा इनकी गोलिया? लेकिन मैं तो कभी निनकी गोलिया नहीं खाता लेकिन मुझे तो निनकी गोलिया की खाली कागस जैसे ही घर में मिले हैं यह देखी आनन जी अच्छा इसलिए मेरा सर इतना भारी है लेकिन यह वहां कैसे पोंच गया? और फिर मुझे किसमे दी होंगी? सिवाय मंगला हाँ आनन जी मैं भी यही कहना चाहता था यह गोलिया आपको मंगला जी नी दी है लेकिन वह ऐसा क्यों कर रही है? इसलिए क्योंकि मेरे साथ गुजारा हुआ पुराना वक्त वह वापस लाने के कोशिच कर रही थी तुम्हारे साथ गुजारा हुआ वक्त हाँ आना जी वह मुझे शादी के पहले ही जान्दी थी हम एक दूसरे के इतने करीब आ चुके थे के बाद शादी तक बढ़ गई थी इसलिए जब मैं यह आगा ठहरा तो उनकी कमजूरी जागू थी जब उनके साथ बाहर गया तो कमजूरी ने उन्हें और उभारा और कल रात आना जी कल रात उन्होंने अपनी मर्यादा भी छोड़ दी मुझे तो आपकी दोस्ती का ख्याल था आना जी इसलिए मैं बात बचा गया अब मैं या नहीं ठहरूँगा यहार यहार जोनन कुसे में आकर मेरे मुण पर फैंक दिया था महना चाल तरृ जी तुम शादी से पहला नुग को जानती थी जी उसे प्यार करती थी जी उससे प्यार करती थी उससे शादी भी करना चाहते थी जी फिर मुसे जोट क्यों बोली क्यों धोका दिया मुझे अपने मन का चोट छुपा कर क्यों मै लाती रही मुझे बोलो जवाब दो औरत की तक्दिर में पिंजरे ये पिंजरे लिखे होते है उसी आप क्या अजाद करेंगे वाक्त बदलता है तो पिंजरे की शकल बदल जाती है मंगला ये मेरा दोस्त अनूप है नमस्ते मंगला इनका सामान अंदर रखवा लो मेरा सामान तो होटल में है जब मैं यहाँ अकेला था तुमारी देखबाल करने वाला कोई नहीं था तब तुम यहाँ रहते थे और अब जब मंगला आ गई है तो तुम होटल में लोगे शायदीने वहाँ जादा आराम हो अच्छा एक बात बताओ इनकी सुन्दर ताम है सबसे सुन्दर क्या है आँखे अब समझ में आ रहा है अनूप से निराश होकर तुमें मेरा हाथ दावा यह जूट है तुम्हे सच क्या सच सच यह के अनूप अपनी रादों में कमियाब नहीं हुआ और इसलिए उसने जलकर सच को गलत ठंक से आपके सामने रखा और कल रात उसने मुझसे बद्तमीजी करनी चाही उसने बद्तमीजी करनी चाही यह तुमने मुझे गोलिया खिला कर उसे फुसलाना चाही यह आप क्या कहरें आप आप इसे सूचा कैसे कि मैं इसका मैं और कुछ सुना नहीं चाहता अंदा तो था ही तुम्हारी प्रेम कहानी सुनने से पहले मैं पहरा हो जाता तो अच्छा था मैं अपी सुचा की सौगन खा कर कहती हूँ मैं ऐसे कुछ पाप नहीं किया पाप तो मैंने किया है तुमसे शादी करके मैंने पाप किया तुम्हारी बेरुखी को बुला कर मैंने पाप किया तुम पर विश्वास करके मैंने पाप किया सारे पाप मैंने किया, सिर्फ मैंने बेंदिया जगाए बेंदिया जगाए हो रामा निन्दिया ना आए हाँ आए बेंदिया जगाए आरी कारी रस्या में जो तिस चमुके है अमरे जिया में बेंदिया जगाए हाँ बेंदिया जगाए हो रामा निन्दिया ना आए आए बेंदिया जगाए बेंदिया जगाए आए बेंदिया जगाए आए जगाए लिम्टी आटी ओो ओ, लिम्टी आटी बो, लिम्टी आटी ओो, या ना गिनती दस गई निधिया चुरा के भूँ मैंनों में बस गई मैंनों में बस गई पल पल जब इक चुद बन जाए कैसे जीए को इंचा करे हाए कार बिंदिया जगाए हो रामा बिंदिया ना आए हाए बिंदिया जगाए बिंदिया जगाए बिंदिया जगाए बिंदिया जगाए बिंदिया जगाए को आए कौण तू? तू यहाँ क्यों आई है? मामी, मैं बहुत मुसीबत में हूँ उन्हें मेरे चेतर पर श्रक हो गया है एक आप ही लोग हो जो मैं कुछ भी नहीं सुनना चाहती मुझे भी एक जोग से मिला था काय रहा था कि जीवन में सुखिर आना चाहती हो तो अपनी भांजी की शकल भी नहीं देखना बच्चों की माँ तुम चुपरो जी मैं अपने घर पर इसकी साया भी नहीं देखना चाहती चले हां से चले हां से दाइए कहीं भी फिर्च बापी चले हां जरा सुनिये आनंद बाबु घर छोड़कर कहीं चले गये हैं आपके लिए ये खत दिया है मंगला मंगला आदमी जिसे प्यार करता है उसी के हातों ठगा भी जाता है हमारा साथ रेल की पच्चियों का साथ था जो पास रहकर भी कभी नहीं मिल पाती मैं ये घर और इस घर की हर चीज तुमारे लिए छोड़के जा रहा हूं सिर्फ एक चीज अपने साथ ले जा रहा हूं अपनी मा का हार जिसकी ना तो तुम्हें जरूत है और ना ही जिसके तुम काबल हो सिर्फ घर चोड़ने से काम नहीं चलेगा जो कुछ भी हुआ उसे हमन से बरदाश करना होगा ताहरा में प्यास बरदाश कर सकता हूं लेकिन ग्लास का होंटो से लगकर तूट जाना उससे बरदाश नहीं होगा मुल्वा मेरी जिनगी में ना आई होती तो अच्छा था यह शहर शहर की गलिया गलियों की लोग सबी तुसकी याद दिलाएंगे तो आप यह शहर भी छोड़ दीजे मेरा भी यह खैल है आपकी कला के लिए यह शहर बहुत छोटा है बंबे जैसा बड़ा शहरी आपकी सही किमत कर सकता है बंबे लेकिन अकेले अकेले क्यों? हम आपके साथ चलेंगे अब तारा भी इस बाजार से उप करी है वो संगीत मैं आपका साथ देगी और मैं हाथ ओनों के प्रोग्राम करवाँगा गोपीनाज जी यह शहर हम आजी छोड़ देगे अब अंदेरी रात में आए ते जो शमा बनके उजाला दे न सके रह गए घुआ बनके जबाती खुशक लगों पर ती मोजे खामोशी जबाती खुशक लगों पर थी मोरे खामोशी नजर सुना नसकी दास दाजबा बनके अंदेरी रात लगाए पिर ताओ यादों को अपने वसी ले से इनी दिनों में जला मेरा आशिया बनके अंदेरी रात देखो तुम्हारा काम सिर्फ पच्चो की देख़ाल करना है पच्चो आंठी को नमस्ते करो नमस्ते आंठी नमस्ते बेटे संगीत प्रेमियो, आवास के जादू से सारे मुल्क में तहल का मचाने के बाद, सुर्समराट आनन जी आपके सामने अपनी नई चीज पेश करेंगे मुझे पुरा यकीन है कि इस बार भी आपको उनके आवाज में अपनी सदाएं सनाएं देंगी करेंगी करेंगी एकान इन चीज इस बादे का यगे ऑस प्रिश नई से सामने अले Frankly आहएं आपके सबगा मेंसे है कुछ झाहरा इस बादे अ चुपरो, चुपरो, थारो, ए बग्ली मास्टार, इतर दारोनी मारने का सम्झा क्या? याकुब क्या हो गया भीया, अगर पीना ज़रूरी था तो पी कर गाने बाएटे, लोग आपके बारे में क्या सोचेंगे? अगर अपने आपको छपा सकता, तो मैं भी सादू के लाता, खेर चोड़ो, दो शराब दो मुझे, और मच पीछे भीया, नुक्सान करेगी? दो शराब मुझे कमाज, शराब के बज़र में गानी ही सकूँगा, यानि, अब आपके संखित में रियास नहीं, सिर्फ शराब रह गई है, तारा इने पीने दो, तुम सेच पे चलो, हॉल में हंगाम बचावा है, मैं अनौस करता हूँ, लेडिस एं जिंडलमें, शान्त ह जाए, शान्त हो जाए, आनन जी कुछी देर में अपना गाना पेश करेंगे, तब तक तारा दीवी से रास्त लीला की एक छलक देखिए, तारा, अरे वे तारा कौन, अरे होगी कोई सूर्दास की चिंदा मनी, अब ये देखता रहना, कर आए, झाए! लोगी में कर दो पूछी तो प्रज़ के बिलड़ कि बुटते हुआए हुआ लोगी हुआ है झाल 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 क्या बात हर्ट टुक्डे में तबाही दिए अपने पैसे तो इस नाच में वसूल हो गए आये दोस्तो मैं माफी चाहता हूँ मेरी कमजोरी आपको रास नहीं आई इस सिलसले में मैं सर्फ इतना कहना चाहता हूँ मैं कमजोर हूँ इसलिए इंसान हूँ और इंसान हूँ इसलिए कमजोर हूँ माफी आज इतने ही गाऊंगा आज मैं आपके सामने अपने कमजोरी की दलिल पेश करूँगा लोग कहते हैं मैं एक फनकार हूँ अपनी शोहरत से पर मैं शरमसार हूँ मुझे से पूछा गए तो मैं कुछ भी नहीं गिरती तोटी हुई एक दिलवार हूँ तोड़ी शराब पिलू तोड़ी शराब पिलू हो जाए कुछ सहारा ऐ दोस तो तुमें क्या ऐ दोस तो तुमें क्या ये भी तोड़ी शराब पिलू सुर्टाल बोल भूले मनमीत याद आए दो भूत पिलिये तो सौगीत याद आए सौगीत याद आए गीतों में आज भर दूँ गीतों में आज भर दूँ दिल का मैं दर्द सारा ऐ दोस तो तुमें क्या ये भी में जवारा थोड़ी शराब पिलू इसकी औरत में से बर्बाद कर दिया वो कैसे? सुना है किसी और मर्ट के साथ इसका अच्छा? कितना दर्द हो उसकी आवाज में मैं जाने कितनी बेरहम औरत थी वो जिसने ऐसा दुम किया भूले हुए दिनों की यादे जगा रही है शायद कहीं के कोई आवाज आ रही है मुड़कर तो देख लूँ मैं मुड़कर तो देख लूँ मैं किसने मुझे पुकारा ऐ दोस्तो तुम्हे क्या ऐ दोस्तो तुम्हे क्या ये भी में जवारा तोड़ी शराब पिलूँ मुड़ी मुड़कर तोड़ी जसे जसेख घबे ओओयो मन्जिल से दूर हूँ मैं साहिल है दूर मुझे साहिल से दूर हूँ मैं साहिल से दूर हूँ मैं तू पानी को बना लू तू पान को बना लू मैं दूब कर किना रहा ऐ दोस्तो तुमें क्या ऐ दोस्तो तुमें क्या ये भी में गवारा तोड़ी शराब पीलू हो जाए कुछ सहारा ऐ दोस्तो तुमें क्या ये भी में गवारा तोड़ी शराब पीलू ये वा वा एए एए विगर जाता है इस बिल्लिंग में गायक रहते ना उनकी पड़ गाना शुनन जाता है वा नाम हुआ किशी का काम हमारा बढ़ गया जाल हट बोले ना अरे भाटक पिया क्यो फटे हुए तबले की तरहे चिला रहे हो क्या हुआ शाप बेखो ना पतानी की दरशी आ अपने आपको रोख नहीं पाई मैं जयंती हु एक उनकी नजरों में गिर गई हूँ फिर जूंकी चंदों में रहना चाहती हूआ लेकिन भावी, वो तो आपका नाम सुनते ही, आप इसे बाहर हो जाते हैं और फिर आपकी आवाज सुनेंगे, तो आपको घर से बाहर निकाल देंगे आवाज, मैं, मैं उनके आगे बात ही भी खरूँगी मैं गूंगी बन जाओंगी भाहिया गूंगी? अगर गंधारी ने अपने पती के लिए आखों पे पत्ती बांग ली थी, तो क्या, मैं उनके सामने मून नहीं बन कर सकती? लेकिन भावी, मैं… मैं तुम्हारे आगे हाँ चोड़ती हूं, भाईया मैं, मैं पत्ती की जगा नहीं जाती, तासी बन कर उनकी सेवा घंडा चाती हूं तासी, घर की मालकी अप नौकरानी बन कर रहेगी तो क्या हुआ भाईया, मैं, मैं किसी भी तरह अपने धरम में बना चाती हूं चीक है भावी कौन कौन है आप साहब ये नई नौकरानी है, गूंगी है गूंगी है क्या नाम है इसका दासी दासी अचीव नाम है कमल बाबुने इसे नौकरी दी है बेचारी गूंगी है इसलिए इसके आदवी ने इसको घर से निकाल दिया है झाल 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 दासी, जल्दी से ग्लास और बोटन लिया। जी नहीं, पीना मेना बाद में, पहली काम की बात। कौन सा काम। कल का प्रोग्राम सुन लिजी, दस बचे में ने टीवी वालों को बिलाया है। ग्यारा बजे इंकम टाक्स एरवाइजर आ रहे हैं, और बारा बजे मेरे लखनों की एक शायर को नहीं कज़रे लेकर बुलवाया है। तुम तो सुबा आई जाओगी, यह सब आते सुबा कर लेंगे। इस वक्त आराम से पीने दो। एक ही पेग मिलीगा। यह तो जुम है तालाम। आनिजी, आप दुनिया में आये ही इसलिए हैं। कि आप पर वो सब लोग जुम करें। जिन्हें आप अपना समझते हैं। और जुम करने का हग तो मेरा भी है। लेकिन पिचारी दासी मुझे जुम नहीं करेगी। दासी, ले आप वटल। क्यों कि पूर की थेली मी कज़ाै। का मौनी तुम्हा आप पर की जुब दिंग अफ्यरा इस्ट। दशूश्य, शरापने की शुम मुझे जल्ली। आप एक रात पी बना शराब की नहीं रह सकतें। नहीं तारा नहीं शराब के बिना मुझे, मुझे नहीं नहीं रहे गए। कोशिश तो कीजिए, वैसे भी आज शराब हत्म हो गए है। लेकिन, कली तो नहीं बोटल खोली थी। कलाब इतनी नशे में थी, आपको कुछ भी याद नहीं। वह बोटल खाले करने के बाद आप और मांग रहे थे। तो फिर तुम्हें दूसरे मलवाई क्यों नहीं। आनद बाबू, आजकल आप चितना पीने लगे हैं तो आपकी सहत के लिए बहुत खराब है। तारा नव पिना मेरी सहत के लिए खराब है। मैं, मुझे, मुझे गबराथ हो रही है मेरा बदन कहां परा है। देखे, अब तो अब तो दुखाने भी बंद होगी। आज जहने दीजें, मैं, मैं कल ला दूगी। मैं? मैं जानता हूं कहां। मैं जानता हूं। मुझे जानता हूं॥ हुझे बॉटरा किझी पाल। आव्ञ। यानता हूं। यानता हुझ네 है थाथ अचछा कि salt कर दो, कर दो, कर दो. कम अधाने के मजे आफ करना दासे, बीते कल कीयादें, मुझे बहका देती है. तुम्हें मुरा तुम्हें लगा। मैं देख नहीं सकता, तुम बोलने ही सकती. आचारी दोनों तरफ है. तुम्हारी नाराज़गी का पता किसे लगाओ ये दासी क्या कर रहे थी? वो कुर्ते का बटन लगा रहे थी? जी नहीं, आपके पेरों के धूल अपने सर पर लगा रहे थी पेरों के धूल सर पर लगा रहे थी? क्यों? मैं क्या बताओं? उससे भी तुनी पूर सकती? आनंद बाबो, ये लड़की जवान है, खुबसूरत भी है आप इसे इतना करीब लाएंगे तो लोग क्या कहेंगे? आज पैरों की धूल सर पर लगाई है, तलमांग में सिंदूर भरेगी हमें दुनिया में रहना है, तो दुनिया की तौर तरीकों से दुश्मनी नहीं कर सकते ये नौकरानी है, इसे नौकरानी की तरह ही रखना चाहिए आज उन्होंने तुझे अपना कहा पर किसको, मंगला को या दासी को धूके में मारता मंगला, उन्ही आज दासी पर तरसाय था, मंगला से तो वो नफरत करते है देख रही हूँ आपकी दासी को आपके पीने का वक्त भी आद हो गया हाँ, अब सु ये हालत है, अगर मैं कुछ भूल भी जाओ, ये नहीं भूलती है थोड़े ही दिनों में मेरी सारी जिम्मेदारियां इसने अपने उपर ले ली है हाँ, हाँ, मैं जानता हूँ, देखा, इशारे से कह रही थी, ये मेरा चौथा गलास है तुमने कहा था ने, ये बहुत खुबसूरत है तारा, खुबसूरती को मैंने कभी इतना खामोश नहीं पाया वही कहानी, ये गुंगी है, इसके पती ने इसे निकाल दिया मैं अद्धा हूँ, इसलिए मुद्धा शुच्ट मंगला मुझे छोड़ गई मंगला को आपने छोड़ा है तो क्या करता, वहीं रुकता और मंगला की बेवफाई की नुमाइश लगाता अपने जमीर को मालकर अपने तोस्त और अपनी पत्नी के रंग्रलियों का मजा लेता मैंने तो शादी के बाद ही उसे आजाद कर दिया था फिर प्रेम का नाठक उसीने रचाया मेरी सुई हो यह च्छाओं को उसीने जगाया उसीने मुझे रंगीन सपने दिखाया तारा सपने जितने हलके फुलके होते हैं उनकी लाश उतनी ही भारी होती है बस कीजी ना पीने तो तारा यादों के अंबार चार छे प्यालों में नहीं डूब पाएंगे इन प्यालों में यादे नहीं डूबेंगी आप डूब जाएंगे आपके हस्ती डूब जाएंगी अब तो जिंदगी मौत का इंतजार ही बन रही है आपको ये मायू से शोबा नहीं देती, मैं आपके कसक समझती हूँ, आपको जेने के लिए नहीं जमीन, नहीं उमीदे और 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 नया प्यार चाहिए नहीं तारा, वही पुरानी यादे दासी, शराब दो! और कितनी पेंगे? कब तक पेंगे? जब तक होशना है दासी पुरानी जिम ने उठा कोई लुआ सलाम ने तु अपनी दिल पसोड़े कर, तु अपनी दिल पसोड़े कर नहीं तिल सिखाब ने पुरानी जिम ने उठा ये पुने दिल पिये गदू, तो किस तरा जे गदू जो तु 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 तरा जे गदू, जो तु तु चिका चाड़ कर गया तेरे ले वो पर गया, तिल की तु याद गदू नहीं दिल पसोड़े कर, तु अपनी दिल पसोड़े कर लग से इंज काज़े उर ने जिल पसोड़े कर लिए नहीं नहीं यकीन है ये जंदी हदीन में बरान नहीं यपीन में किसी लख किन उसार कर, किसी में उसार कर, किसी को कुछ पराम दे किसी कुछ पयाम दे, किसी कुछ पयाम दे तु अपने मिंदिल कोड़ेकर, तु अपने मिंदिल कोड़ेकर नहीं किसी कुछ अपने मिंदिल कोड़ेकर तु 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 किसी कुछ पराम दे जच भश पराम दे तुझे भी दर यही है वाँ अ तेरे है जाम में तुझे भी दर यही है वाँ हाथे जमा में हूँ बजन ये नसीब आ जरा में गरीब आ मैं तेरे जिर पठार हूँ मैं तेरे जिर पठाम लूँ तु मेरे जिर पठामने तु अपनी दिर पठोड़िते तु अपनिन दिर पठोड़िते नसीचामने बुरान इंसीपने उता पठामने बुरान इंसीपने उता आनंद बाबू, अपनी गाने पर मर्दों की वहात आवरोर सुनते हैं, कभी औरतों के आंसों देखने की कोशिश क्यों नहीं करते हैं, मैं दूसरों का दर्द महसूस कर लेता हूं, अगर आप चाहें, यह सब कुछ देख पी सकते हैं, वो कैसे, मेरा एक दोस्त, कमान का सजन है, यह किन है, वो आपके आखों की रोशनी लोटा सकता है, नहीं गोपिनाची, बाहर की रोशनी मेरे बीतर के अंधेरे को और कहरा कर देगी, मैं वैसे ही ठीक हूं, और पर, आखे पाकर मैं किसे देखूंगा, किसे पहचानूंगा, सभी तो नकाब लगायो है, तारों को आपके खालत पदल जाएंगे, मेरी बात रहने दीजिए, आप तारा की सुचिए, बास सोच चुका, अगर मेरा साथ उन्हें खुशी दे सकता, तो मैं इस सवाल लेकर आपके पसाता है नहीं, नहीं गोपिनाची, उससे ही नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, कैसलिए, तारा के प्यार में आपको एकमे पाते हैं, या इसलिए, तारा का बीताओ अकल, आप भूलने सकते हैं, मैं तो अपना बीताओ अकल भूलना चाहता हूँ, तारा का बीताओ अकल कैसे याद करूँगा, मैं जानता हूँ, तो बहुत नेक है, शरीफ है, किसी भी ज लेकिन मेरी जिन्दगी जिन्दगी है कहां। मैं तो जिन्दगी के टुकड़ों को सांस के साहरे किसी भी तरह खीच रहा हूं। आई गोबिनाची, मैं उसके लाइक नहीं। यह तुमने अच्छे नहीं किया, गोबिनाच? तुम्हे तुम्हेरना चाहिए था। मुझा गलती होगे, तारा. लेकि मेरी बात मानो, तुमको अच्छे साथ में देकर, कर लो. जैसे तुम्हारा आने वाला कल, समफर जाएगा. तुम अच्छी तरह से जानते हूं, मैं ऐसा सोच भी नहीं सकती. तारा, जैसे मैंने पहली बार तुमसे कुछ मागा, और तुमने नहीं कर दी. कॉबिनाच, तुम, तुम किस मिट्टी के बने हो? मेरे कल की फिकर है, अपने कल की फिकर नहीं? आखर, आखर ऐसा क्या है मुझ में? और अगर मैं यह पूछू, तुम संदे संगितकार में ऐसा क्या है? जो तुम जैसे खुबसूरत लड़की, उसके खातिर अपने आप को मिटा रही है, तो? सच बाद तो यह तारा, हम दोने एकी मिट्टी के बने हैं कभी उसकुमार से मुलाकात होगी? तो हम पुछो ना, हम एसी मिट्टी से क्यों बनाया है? आज करवा चौत है, सुहा का नप्य सुहा की रख्षा के लिए बरत रखती है मैंने भी आज बरत रखा है, भगवान करी, आप हजारों साल जीए और मैं हमेशे इसी तर आपकी दसी बन्यों इसा लगा यहार? बहुत सुन्दे माह इसे पैना करती थी बरसों पहले उननों मुझे यहार दिया था और कहा था, तेरी बोव को यह पहना न मैं कितनी खुशनिसी थी मल्ला, मैं यह घर और इस घर की हर चीज तुमारे लिए छोड़ के जा रहा हूँ सिर्फ एक चीज अपने साथ ले जा रहा हूँ अपनी मा का हार मुझे अपने तुमारे न अजर सबीना करें था? अगAND कौण आपकी डासी हार चुरा रहे थी डासी के तुम चुरी करें थी? आलमारी खुली है, और हाथ में यहार था डासी तुमने इस हार को बहुत कीम्ती समझा होगा जिसे इसकी कीमत करनी थी वही कीमत नही कर पाई उसने यहार तोड़ा, संबंद तोड़े और मुझे भी तोड़ दे खर, ये रख लो तुम और आएंदा चोरी करके घरीबी को बना मत करना ये क्या कर रहे हैं आप, सजा देने के बज़ाएद इमान दे रहे थे बिना दलील सुने, सजा देना भी तो ठीक नहीं है और फिर बिचारी गोंगी है, अपनी सफाई भी तो नहीं दे सकती होगी कोई मजबूरी ये हार बहुत खुबसरत है ये, ये मेरी माग के किशानी है मेरे लिए बात पिंती है ऐसे नंकरूं की बीच, कब तक बचेगा आप कहें तो मैं ऐसे अपने पास संभाल के रख लूँ तुम तुम इंसे रखोगी? हाँ ठीक है रख लो अनन जी आनन जी दोस्तो आनन जी सारे मुल्क के जाने माने कलाकार है हमारे कलब का एक छोटा सा तोफ़ा उनकी शान में बहुत अधना सा है फिर भी इसे हमारी महबत और इज़त की निशानी समझतर कुबूल किया मैं आनन जी से भाशन देने के लिए नहीं कहूंगा क्योंकि ये इनकी आदत नहीं है फिर भी इनसे गुजारी से रूँ करूंगा कि ये आपके सवालों का जवाब देने की तकलीफ गवारत करें तो लीजिए सवाल आपके और जवाब आनन जी के आईए आनन जी आनन जी कुछ लोग कहते हैं कि गायक के दिल में दर्द हो तो वो लोगों के दिलों में दर्द पैदा कर सकता है गायक के लिए ही नहीं ये बात तो हारकलाकार के लिए सच है आपके दिल में क्या दर्द है? क्या दर्द है? यह सवाल बेमानी है. डर्द है, यही बत सच है. आप साफ साफ क्यों नी कहते, आपको अपनी बीवी के भाग जाने का दुख है? और उस दुख को बुलाने के लिए ही आप इन तारा देवी को अपने साथ रखते हैं. तारा जी भी एक कलाकार हैं और दो कलाकारों का साथ बुरा तु नहीं है तो आज तक आप ने उनसे शादी क्यों नहीं की शायद इसलिए के आप समाद में भले आभी बन कर रहना चाहते हैं और आज तक आप उने बगार शादी के अपने पास रखे हुए है की जवाब दीजी आप चुक्की हो गए मैं तारा जी से शादी करूंगा कमल जी भाईया तुम्हें एक जरूरी काम करना है बतला ये मंगला का पता लगाना है भाईया आपने कहा तुसमेजी ये पता लग गया लेकिन इस बेकरारी का सबब वो जहां हो जिसके भी साथ हो उसे मिलो मैं उसे तलाग देना चाहता हूं तलाग? क्यों? मैं तारा से शावी करूंगा भाई लगता भाईया को अब आपके बारे में सब कुछ बतलाना ही पढ़ेंगा नहीं कमल उनसे कुछ नहीं खेला मैं जिस हल में हूँ खुश हूँ उन्हे तारा से शादी कर ले ले दो यानि आप भाईया को तलाग करेंगे मैं उन्हें किसी की मत पर तलाग नहीं दे सकते आप तलाग नहीं देंगी प्रवाया तारा से शादी करें, भाभी मेरी कुछ समझ में नहीं आरा तो नहीं समझ भागी कोपीनाद का कहना था कि आप इस आपरेशन से कभी राजी नहीं होंगे आनंज साथ, जर आगया जाए, सर नीचे कीजिए, फिर्स क्लास क्लास अब आप पीछी हो सकते हैं आनंज साथ, आपकी आँखों की रोशनी तो जरूर लोटाएगी लेकिन जब तक कोई आँखे दान न करें, आपको इंतिसार करना पड़ेगा अरे अरे अरे, कितनी बार कौं की संभल की काम क्या करो तुम लोगों को समझाते समझाते तो मैं तुम्हें तुम्हें आपकी तारीफ जब उनका पुराना दोस्त हूँ, काफी अर्से सो मिलानी था, जब उनकी शौरत के किसे सुने, तुम मिलने चलाया अच्छा, सश्रीफ रखे, दासी, अरे हाँ, आप क्या लीजेगा, थंदा या गरम जी मैम, लाँ मंगला जी ये नकरानी है क्यों, आप इसे जानते हैं जी मैम, शायद किसी और घर ने देखा होगा ओ, आप तो आनन बाबो के पुराने दोस्त हैं उनकी पत्नी को तो जरूरी पहचानते होंगे आनन जी की पत्नी? हाँ, मंगला नाम था उसका उनके एक दोस्त के साथ उसका कुछ खैर छोड़िये, क्या आप यह बता सकते हैं कि मंगला ने दोस्त के साथ शादी की यह नहीं? जी मैं आउसे पहले भी कह चुका हूँ मैं आनन जी के मुद्द से नहीं मिला हूँ खैर छोड़िये, घर तो देख चुका हूँ फिर कभी आऊँगा सुनिये, आपने अपने नाम तो बताया नहीं नमस्ते तुम जूटी हो तुम्हारा पती तुम्हे छोड़ गया है इसलिए कि तुम गूंगी हो तुम जूटी हो मैंने तुम्हे पहचान दिया है तुम मंगला हो तुम्हारे पती ने तुम्हे इसलिए ने छोड़ा है कि तुम गूंगी हो तुम्हे इसलिए छोड़ा है कि तुम बच्चलन हो और अब उसी पती के घर में नौकरानी बनकर रहने आई हो अब तुम्हारा प्रेमी भी यहाने लगा है इस बार तुम उनोंने मिलकर कौनसी चाह सूची है? बोलो, तुम चाहती क्या हो? पैसा? कितना पैसा जाए? मुझे कुछ नहीं चाहिए चाहती हूं तुसरे भी कि उनके पास पढ़ी रहूं तुम तो इस घर में मालकर बनकर आई थी न? उन्हें भी अपने सारी अर्मान चुटाकर तुमसे प्यार किया था ये प्यार ये घर तुमने ठुकराया अब नौकरानी बनकर कौनसा सुप़ाओगी? मंगला, तुमने प्यार एक मर से किया और शादी किसी दूसरे से शादी के बाद भी तुम अपने पती के अंधियपन का फाइदा उठाकर अपने प्रेमी के साथ रंगरल्या मनाती रही माफ करना, तुम पत्नी के रूप में एक वैशा निकली और अब जब वो प्यार भरी जिंदगे के तरफ लोट रहे हैं तो तुम उनकी रास्ते में कांदे बिछाने आये हो यह सच है कि मैंने शादी के पहले अनुप से प्यार किया था और यह भी सच है कि शादी के बाद मैं उनके अंधियपन को बरताश नहीं कर पाई और मैंने कभी उनसे प्षवास खात नहीं किया यह बात है, कि मैं उनके सामने अपनी बेगुना इसाबित नहीं कर पाई और अप करना भी नहीं चाहती। चाहती हूं तो बस इतना, कि जो मैंने खोया है, उसे आप पालो मैं आपको उनकी दूलन देखना चाहती हूं और मैं जानती हूँ कि वो आपके सथ खुश रहेंगे और मैं मेरे लिए दासी की जगा हमेशा बनी रहे आपको मेरे विबसी की कसम यह राजन से छुपक ही रखना मैं किसी भी हलत नहीं जोकत नहीं छोड़ना चाहती तुम, तुम सच कह रहे हो और अगर यह बात जूट निकली तो तुम्हें यहां से जाना ही होगा और सच हो तो तो जब सच निकलेगी तब देखा जाएगा तुम, जब सच निकलेगी जब सच यहां अनूप यहां? अनूप, मैं अनीटा बोल रहाएँ अनीटा तो मैं अनीटा तो मैं अज़ जोक्तर के पास गई थी उससे कहा... दिन बहुत ज्यादा हो गए है इसलिए कहा था दो मेने पहले डॉटर के पास चाने के लिए तुमने शादी के लिए कहा था नदा मैं इसलिए रुख गए थी शादी से इस बाग का क्या मतलग शादी तो होगी लेकिन जब मैने तुमसे कहा था डॉक्टर के पास जाने के लिए, तुम गई क्यों नहीं, इसलिए तुमसे कहा था, खबराओ मत, मैं, मैं किसी बड़े डॉक्टर सा अपान्मन ले लूँगा, और तुम मुझे, मैं तुम्हे फोन करूँगा, ठीक है? अज़े अज़े, यह क्या हो गया तुम्हे, एक्सिरेंट हो जाएगा? मैं तुमसे मिली, इससे बड़ा एक्सिरेंट मेरे जिंदगी में दूसरा नहीं हो सकता अज़े अगर इस तरह गाड़ी चलोगी, तो एक और एक्सिरेंट हो जाएगा आगे रास्ता देखो जो रास्ता पीछे रह गया है, उससरी अच्छी तरह देख रही हो नूप उस रास्ते पर अनीता का होने वाला बच्चा रो रहा है तुम अपने बारे में सो था मेरी जगह पर पहले अनीता थी, और उससे पहले कॉन थी? कोई भी नहीं, मुझका भरोसा रखो जिसने भी तुम पे भरोसा किया, तुमने उससे मिटा दिया लेकिन अब यह ना तक तुम किसी और नहीं कर पाऊगे आज तुम यह क्या उटिसी दवादे कर रही हूँ मरने जा रही हूँ, लेकिन तुमे भी जिन्दा नहीं रहने दूंगी बुझक, लेकिन कार रा स्धानी नहीं चाया रहना, यह ख॥ा यह चाया रही हूँ जरच मसमदा भी जाड़, जरूंगी दुम पाऊज, खुल्द की दूंग, जरूंग कर दो... तुमने बहुत लड़कियों की जिंदगी बर्बाद की है लेकिन अब किसी लड़की के साथ ही ये बात नहीं होगी मैंने कहा था ना मैं तु मरूँगी लेकिन तुमें भी जिंदा नहीं रहने दूगी तुम इंसान नहीं, शैतान, तुम्हारे कारण मेरा बच्चा इस दुनिया में आने से पहले ही खत्म कर दिया गया तुम मेरे बच्चे के खून के जिम्मेदार हो, तुम हो नहीं हो तुम मुझे मंदीर में मिले, तो मैं समझी कि तुम एक नेक इंसान हूँ लेकिन तुम इंते कमी निखले, तुमने ना मुझे में के गरहने दिया, ना ससुदाल का तुम जलील हो, शैतान हो, मीचो तुमने बहुत लग्तियों की जिंदगी बरबाद की है तुमने नहीं, शैतान, तुमने ना मुझे में के गरहने दिया, ना ससुदाल का तुम मेरे बाजित दुम्हें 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 मैं आनूप हूँ हाँ, आप आनूजी के दोस्त हैं न? जी हाँ, वही दोस्त जिसने दोस्ती के कलग उठिया, जिसने एक नेक इंसान के अंदेपन का फाइदा उठाकर इंसानिये प्रकलंग लगाया, जिसने एक शरीफ बतनी से उसी के घर में वासना का घनोडा खेल खेलना चाहा, और जब काव्याब नहीं हुआ, तो अपने आप को बचाने के लिए उसने पती के दिल में इतनी जहर गोले, कि उसने उसे घर से निकाल दिया, और आप पिचारी, मगला, अपने ही घर में तासी बनकर रहने पर मजबूर हो गई, मैं तो बहुत किरावा इंसान हूं तारा जी, लेकिन अपनी कमिंगी के हाथों मैंने चोखुछ भी किया, अब आप वही अपनी शराफत के हाथों से करने जा रही हैं, जी, आप भी तो मंगला से उसके पत्थी को छीन रही हैं, यह मेरी वसियत है, इसके मताबिन, मरने के बाद, मेरी आखें आरणजी को मिलनी चाहिए, आरणजी फिर से देखेंगे, मंगला को देखेंगे, उसके बहुले चेरे को देखेंगे, तारणजी, ऐसा होगा ना, ऐसा, होगा ना, आरणजी, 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 मुबारक हो भाई, आखर वो दिन आही गया, जिसका आपको इंतजार था, दस-एक मिनिट बाद, आपकी पट्टे ही नहीं खुलेगे, बल्कि आपके जिंदीगी का एक नया दौर शुरू होगा, एक नहीं सुभा होगी, आपको याद होगा, डॉक्टर साब, मैंने फैसला किया था, जब मुझे आखों की जोद मिलेगी, मैं तारा से शादी करूंगा, नर्स, जड़ा कटनगी, यस डॉक्टर, तुने फैसला किया था, कि जिस दिन इनकी आखों की जोद लॉट आएगी, तु अपनी जिंदेगी की जोद हमेशा के लिए पुझा देगे, और तुने ये फैसला किया था, कि जिस दिन इनकी आखों की जोद लॉट आएगी, तो मंगला को उसका हग दिलाकर उनकी राज़े से हाट जाएगी मंगला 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 बख़ा मंगला बख़ाओ कि लाऊज़ेद ध ध कर दो कि वो बख़ाई बख़ाई कि गच़ करा कि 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 गड़ीजब कि दुछ भला! भी बनोज भूजब भू जए नहीं तारा, इंदुस्तानी औरत को बजपन से ये शिख्षा दी जाती जिस घर में उसकी डोली चाहे, उसी घर से उसकी आर्थी भी निकल ली चाही है नहीं मंगला, पानंग बाबु तुम्हारे है, तुम्हारे ही रहेंगे नहीं, मेरे थे, अब वो तुम्हारे है उनकी खुशी क्या है? वो मुझसे नफरत करते है मुझसे नफरत करते है मंगला, मैं उनकी दिल से नफरत दूर कर दूगी तुम्हारे बेगुनाहे का यखिन दिलाऊंगी नफरत की दरार, अब क्या मिठीगी? मैं तलाक लेकर चीना नहीं चाहती मुझसे स्वाकरी बर्चाने दो उन्योग चाहतारा मंगला, मंगला से पहचानते हो यह उनकी माँ कहार है तुमने फैसला करी लिया है तो मैं तुम्हें नहीं रोकूंगे हाँ, लेकिन लेकिन तुम कैसे सुहागन हो जो बिना साथ शिंगार के जा रहे हो लो, इसे पहम लो मंगला मुझे इसकी जरूवत नहीं लो, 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 अब देरे देरे आंखे कोलिए दोक्तर साँ मैन मैं देख सकता हूं, दोक्तर साँ मैं मैं देख सकता हूं वह यह कमल वह यह अब दारक मैं रिने देखे इन में से आप अपनी तारह को पहचान सकते हैं यह मेरी मा का हार है, तब तो तुम ही तारह हूँ नहीं, परा मैं हूँ तो फिर आपको नहीं? यह मंगला है तुम मंगला हो? हाँ, इस हार पर मंगला का यह अदिकार है मंगला गंगा की तरह पवित्र है तुम कैसे जानती हो? अनुक का एक्सिडेंट हुआ, अब उस दुन्या में नहीं है मतने से पहले उसने मंगला को निर्दोश ठाराया और अपने आखें आपको दान करके अपने पापों का प्राश्चित किया और आपसे श्यमा मागे मंगला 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 मैं पीसारा कहा थी हमश्यद आपकी पासी थी मेरे पास? दासी बनके दासी? तुम थी वो? मतलब मैं तुम्हारे सामने तुमको तिन राद खोसता रहा गालियां देता रहा मुझे माफ कर दो मंगला हनी तारा कहा जा दियो? कहा जाते हैं इस लोग जिन्हें मंजल और रास्ता एक साथ मिलता है कहा जाते हैं इस लोग जिनकी सारी मुरादे पूरी हो जाती है कहा जाते हैं इस लोग जिनकी लिए खोने और पाने का फर्क मिचाता है तुमने मेरा खोया हुआ सुहाग लोटाया है तुम नहीं जा सकती अगर तुम चलीगी तो इस घर में आई हुई कुशिया लोट जाएंगी इस घर में खुशिया आ गई है अब जाएंगी नहीं जाएंगे सिर्फ जाने वाले मैं जनम से वैश्य थी आनजीने मिले होते तो मैं आज भी किसी बाजार में मुझरा कर रही होती लेकिन ऐसा नहीं हुआ आनजीने मुझे सवारा समाज में इज़त की काबल बनाया संगीत की कहनों से मुझे तुलान की तरह सजाया अब अब बिदाय की घड़ी आ गई है इस वक्त इस वक्त आपके आँखों में एक भी आंसु आया तो मेरे कदम डगमगा जाएंगे आप, आप ऐसे तो नहीं जाएंगे न? हाँ है को जिसके दब पर कोई दुआ नहीं है मेरा ही एक शायत कोई खुदा नहीं है कोई खुदा नहीं है मेरे होता अगल तो पूंता मेरा भी वो पता ना हाँ लाँ कोई भी एक लाँ पाल